वेलकम तो माई चैनल इस मी आईशे खान और आज हम आपके लिए नेक्स रेसीपी लेकर आए हैं बिर्यानी मगा वीडियो में जाने से पहले फ्रेंज अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर आए तो पहले इसको सब्सक्राइब करें और प्लीज प्रेस प्रेस अब आपके लिए इस प्रेस प्रेस ब्रेस ब्राइन के इंग्रीडियन्स यह उप्रणी प्रेस दुलावा गोश्ट लेंगे आधा किलो सौफ तीन चमच गणिया चार चमच दो ग्लास पानी एक प्याज मोटी कटी हुई एक लैसुन का टुकड़ा, एक अद्रक का टुकड़ा, दो तेश पात, फिर हम लेंगे तीन लोंगे, साथ से दस काली मिर्चे, एक बड़ी इलाईची, एक डालचीनी का टुकड़ा, नमक स्वाद अनुसार अब यह सारे इंग्रीडियन्स हमें कूकर में डाल देंगे, और हम तीन से चार सीटी ले लेंगे, जिससे हमारा गोश अच्छी तरह गल जाए अब हम बिर्यानी बराना स्टार्ट करते हैं, हमारे बिर्यानी के इंग्रीडियन्स है, फिर हम अब भगोना लेंगे, बगोने में दो चमश तेल डालेंगे, और उसके अंदर हम खड़ा गरम मसाला डालेंगे, खड़ा गरम मसाला पूरा वही डालेंगे, जो हमने अखनी म बनाई थी उसकी बोटियां निकाल लेंगे कूकर में से जार जार के और फिर हम अपने भगोने में डालेंगे और उसको भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे अब हम जो हैं दही ले लेंगे दही के अंदर थोड़ा सामने अद्रक मिलाया है पिसावा और लाल मिर्श मिलाईए पिसी और पिसा हुआ लैसुन ये सारी चीज़ें हम अपने उसी भगोने में डाल देंगे और बहुत अच्छी तरह से अम इसको भी भून लेंगे अब हम अखनी का पानी च्छान लेंगे च्छनी से और अपने भगोने में डाल देंगे और उसके अंदर एक खौल ले लेंगे उसके बाद जब अच्छे से बॉइल हो जाएगा तो हम अपने चावल भीगे वे उसके अंदर डाल देंगे सारे चावल हम उसके अंदर डालन भीधियों होगे, चाल करेंगे का ईकसी मपारें फ़ह। हएक मास कशी में अधमादे ज़ितां तो कि इसदो की माद़ से दाब नीचे बेरे सारे चावल रेड हो जाएंगे और हम हरी मिर्ष भी डाल देंगे थोड़ी उसके उपर और फिर उसे दुबारा से अपने भगोने को हम सिंपे करके रख देंगे और पूरा ढखकन ढख देंगे जब तक हमारे थोड़ा सा दम में आ जाएंगे चावल ब्रयानी के उपर से थोड़ी सी हम ये प्यास डाल देंगे फ्राई करी भी और हरी मिर्शे डाल देंगे अब हमारी ब्यारी तियार है उसे दिश में निकाल लें हैंसर फॉट